Subscribe to my channel, Pocket FM Audio. परम के पिताजी के हाथ में नुकिला चाकू था, उस चाकू की नुक आरूशी की और थी। दर्श चिलाया, आरूशी को छोड़ दो, तुम्हें जो करना है मेरे साथ करो, आरूशी को कुछ नहीं होना चाहिए। आरूशी को कुछ भी हुआ तो तुम जिन्दा नहीं परम के पिताजी ने दर्श को कहा, इमत है तो मुझे रोक कर दिखाओ, दर्श आरूशी के बगल में ही था, लेकिन दर्श परम के पिताजी की कैद में था, दर्श ने उस कैद से निकलने की बहुत कोचिश की, दर्श हर बार नाकामियाब रहा, परम के पिताजी दर्श को और तड़पाना चाहते थे और आरुशी दर्ष की कमजोरी थी, ये परम के पिताजी समझ गए थे, परम के पिताजी ने इसी बात का फायदा उठाया, अब परम के पिताजी ने उस चाकू की नोक से आरुशी की चेहरे पर एक लकीर खीची, इससे आरुशी जोर से चिल्ला दर्श दर्श बचाओ। दर्श आरुशी को यूं तडपते वे नहीं देख सकता था। ऐसे ये दर्श ने अपनी आखे बंद कर ली। वहीं शेव हरी भी कैद से नहीं छूट पा रहा था। ये सब देखकर परम के पिताजी को बड़ा मज़ा आ रहा था। परम के पिताजी ने आरुशी के दूसरे गाल पर भी अब एक लकीर खीच दी। उसके गालों से खून बहने लगा और आरुशी और जोर से चिलाने लगी। आरुशी की हर एक चीख दर्श को तडपा रही थी। दर्श बगल में मौझूद होने के बावजूद आरुशी को परम के पिताजी की कैद से नहीं बचा पा रहा था। अब परम के पिताजी ने का, क्या हुआ दर्श, देखो तुम्हारी प्यारी दोस्त तुम्हें मदद के लिए पुका रही है। बताओ दर्श, क्या तुम आरुशी की मदद नहीं करोगे। दर्श ने गुस्ते में का, अपनी हद में रह पापी, मुझे तड़पाने के लिए तुम एक लड़की का सारा ले रहे हो। लानत है तुम्हारी मर्दानगी पर, आए बड़ा खुद को मर्द कहने वाले। परम की पिताजी ने ये सुनकर का, मेरी मर्दानगी पर सवाल मत उठाना दर्श, रही बात हिम्मत की तो वो तुम से कहीं जादा है मुझे। दर्श ने का, जैसा पीटा, वैसा बाप, ना परम में उतनी ताकत थी, ना तुम में उतनी ताकत है। डरते नहीं हो ना, तो मेरे हाथ लड़ो, पता लग जाएगा किसमें कितना है दम। परम के पिताजी ने का, करेंगे, वो भी करेंगे। इतनी जल्दी क्या है, पहले तो मैं थोड़ा तडपते वे तो देख लूँ। परम के पिताजी जोर-जोर से हस रहे थी। परम के पिताजी ने फिर कुछ सोच कर का, चलो एक खेल खेलते हैं, वक्त का खेल, पता लग जाएगा, तुम में कितनी शक्ति है, बड़ा मजा आएगा। ऐसा कहकर परम के पिताजी खुश होने लगते हैं, लेकिन दर्ष, आरुशी और शिवहरी कुछ भी नहीं समझे थे। दर्ष ने कहा, वक्त का खेल, कहना क्या चाहते हो तुम। परम के पिताजी ने का, तुम जल्दी ही जमझ जाओगे। अब परम के पिताजी ने आरुशी को अपना महरा बनाया। और वो हाथ में धारदार चाकू लेकर आरुशी के सामने खड़े हो गए। आखिर परम के पिताजी का क्या एरादा था, क्या वो आरुशी को मार देने वाले थे, या ये सरिफ दर्ष को तड़पाणे कि लिए क्या जा रहा था। ऐसे में परम के पिताजी आरुशी के पास आखर तुरन आरुशी के हाथ की नस काट देता है। जहां आरुशी जोर से चिल्लाई, वहीं दर्श ने चिल्लाते हुए का, नहीं, आरुशी, शिवहरी भी हैरान होकर ये नजारा देखता रह गया, और परम के पिता जी ने का, अब तुम समझे, वक्त का खेल क्या होता है, जब तक आरुशी का खून है, तब तक आरुशी की स सांसे चलेगी, आरुशी को बचाने का वक्त भी उतनाई मिलेगा, बचा सको तो बचा लो अपनी दोस्त को, बड़ा मजा आने वाला है, ऐसा करके परम के पिता जी खुश होकर अपनी सिंगाहसन पर जाकर बैठ चाते हैं, बहीं आरुशी के हाद से निकलती खून की एक- आरुशी की सांसे धीरे धीरे करके कम होती जा रही थी, और साथ ही उसकी आँखे बंद हो रही थी, दर्श ने का, आरुशी तुम्हें कुछ नहीं होगा, अपनी आँखें खुले रखो, मैं हूँ ना, परम की कोशिश जारी थी, परम की पिता जी इस सब देखकर मजा ले रहे थे और उन्होंने चिलाते हुए का, वक्त निकलता जा रहा है दर्श, वहीं दर्श की कोशिश जारी थी, परम की पिता जी ने का, दर्श अब तुम समझोगे, जब कोई अपना अपनी आँखों के सामने मरता है तो कैसा लगता है, ठीक वैसा ही मुझे मैसूस हुआ जब परम अपनी आँखर इस सांसे ले रहा था, दर्श तुम इसी लायक हो, दर्श का गुस्ता ये सुनकर और बढ़ चुका था, लेकिन आरुशी को दर्श पर भरोसा था, क्या दर्श आरुशी को बचा पाएगा, दूसरी तरफ शिवहरी भी अपनी कैट से छूटने की कोशिश कर रहा था, आरुशी अपनी तकनीक की मदद से अपनी शक्ती धीरे धीरे करके दर्श को ट्रांसवर कर रही थी, लेकिन उसकी आँखें बंध हो रही थी, ऐसे नाचानक से एक तीज रोशनी हुई और दर्श गुस्ते से फट चुका था, ऐसी रोशनी का आभास पहले किसी ने महसूस नहीं किया था, दर्श की उस रोशनी ने सब का ध्यान अपनी और केंद्रित कर दिया था, दर्श ने इसी का फायदा उठाया, दर्श ने अपनी उनिवर्सल बैग में जितने भी अमरित की गोलियां थी, वो सब एक साथ ही खाली, और प्रिंसेस याम लाल हो चुकी थी, दर्श की शक्ती देखकर परम के पिताजी की हसी रुख गई, और वो शौक हो गए, शिवहरी भी चौक गया था, वहीं अब काफी खुन बहने की वज़े से आरुशी होश में नहीं थी, ऐसे में जैसे ही दर्श के आसपास की रोशनी कम होई, सब ने द परम के पिताजी को विश्वास ही नहीं हो रहा था कि आकिर दर्श के पास इतनी शक्ती आई कहां से, दर्श पूरी तरह से बडल चुका था, दर्श का स्तर और मस्बूत हो गया था, और उसके आसपास का औरा ब्लू हो गया था, बलकि आसपास के आसमान में अब भी काले बादल छा गए थे और दर्ष के चारों और बिजली आ गई थे वहीं दर्ष अब हवा में उड़ने लगा था जहां शेभारी दर्ष को देखकर बेहद खुश हो गया था वहीं परम के पिताजी दर्ष को देखकर हैरान रह गए थे ना ही वो बलकी पहले इसमें मौझू सभी दर्ष को देखकर दंग रह गए थे एक ने का मैंने ऐसी शक्ति आज से पहले कभी अनुभव नहीं की यह आखिर कैसी शक्ति है दूसरे ने का दर्ष बदल चुका है अब भगवान ही बचाया इसकी कहर से सब के मन में डर घर कर गया था बादलों का गरजना बिजली की चम चमाहट और दर्ष का औरा देखकर लग रहा था मानुज जैसे प्रित्वी का अंत आज तै था और सबसरी डरावनी बात ये थी कि दर्ष पर वो शक्ति हावी हो रही थी और वो बे काबू हो गया था शिवहरी भी यह देखकर डर गया था शिवहरी ने कहा दर्ष तुम्ह ना अपनी शक्तियों पर काबू करना होगा और ना तुम पूरी दुनिया को तभा कर दोगे पर दर्ष को कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था दर्ष शक्ति को नहीं बलकि शक्ति दर्ष को काबू कर रही थी दर्ष अब एक ब्लू रोब वाल्ट स्पिरिटिस बन चुका अधिया थी जरूर कोई बड़ी मुसीबत जन लेने वाली है अधिर वो कौन सी मुसीबत थी रहीं ये दर्ष का कोई सपना तो नहीं था ऐसे में आरुशी के जान भी खत्रे में थी उसकी आंखे बंद हो रही थी और उसकी सांसे भी ऐसे में दर्ष जोर से चिलाया और दर इसको हिला दिया फिर दर्ष तुरंत एक वार किया और टेज हवा के साथ तर्ष ने नीले रंग की बीम आरुशी के ओर छोड़ी अरुशी परम के पिताजी की कैद से छूट गई थी और इससे पहले परम के पिताजी कुछ करते दर्श ने उन्हें अपनी शक्ती से बर्फ में जमा दिया था। दर्श ने वक्त दवाई बिना ही अपनी युनिवर्सल बैग में इससे हीलिंग दवाई निकाली। दर्श ने तुरंट आरुशी को वो जादूई दवाई खिला दी। कुछ ही पलों में आरुशी के सारे घाव तो भर चुके थे पर अभी तक वो खोश में नहीं आई थी। ऐसे में खत्रा टाला नहीं था। बलकि दर्श का कद अब भी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था। और उसके औरा के साथ साथ बिजली भी तीज होती जा रही थी। तलवार खाटी स्कूल की सीना दर्श के पास आने से भी डर रही थी। ऐसे में दर्श ने फिर से वार किया। तेज हवा के साथ उसने नीली रंग की बीम शिवहरी की और फिंखी। शिवहरी भी परम की पिताजी की कैद से आजाद हो चुका था। तेज तूफान के कारण कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। लेकिन शिवहरी जैसे तैसे करके आरुशी के पास पहुँच गया था। इस अब देखकर परम के पिताजी ने आग की लपनों का इस्तमाल किया और इस एक वार से पूरे पैलेस में गर्मी फैल गई। तेस हवा गर्मी में खुल गई पर इससे दर्श की शक्ति को कोई असर नहीं हुआ। ऐसे में दर्श आरुशी और शिवहरी को साथ देखते वे का। वाह। आखिरकार तुम जीत गए। मानना पड़ेगा। ये सुनकर दर्श ने का। बस बहुत बोल लिया तुमने। अब आरुशी के शरीर से निकले एक के खुन के कत्रे का बदला ना लिया। तो मेरा नम भी दर्श नहीं। अब परम के पिताजी और दर्श एक दूसरे के आमने सामने थे। परम के पिताजी ने दर्श पर तेजी से अपना वार किया परम के पिताजी ने दर्श की हवा किया उसी पर उप्योग करके एक आग का गोला दर्श की और फेक दिया आग का गोला तीरी से दर्श की और आ रहा था और धीरे धीरे बड़ा होता जा रहा था लेकिन दर्श ने बड़ी आसानी से परम के पिताजी के वार को चख्मा दे दिया भी देखकर परम के पिताजी ने लगातार आग के गोले दर्श पर बरसाने शिरू किये उस आग के गोले के रफतार बंदूग से निकली गोली से भी तेज थी लेकिन दर्श परम के पिताजी के हर एक आग के गोले को बड़ी ही आसानी से चक्तमात दे रहा था वैसे तो परम के पिताजी के आग के गोले से बचना साधरन बात नहीं थी इसलिए परम के पिताजी शौक हो गए थे वहीं उस पैलेस की गर्माहट भी बढ़ती जा रही थी आरुशी और शिवहरी का वहां रहना बड़ा मुश्किल होता जा रहा था उन्हें कुछ ना हो इसलिए अब दर्श ने उनके एर्द गिर्द एक आकर्शन बना दिया एक अद्रिश याकर्शन इसलिए कोई भी उस आकर्शन को नहीं देख सकता था और परम के पिताजी चाहकर भी आरुशी और शिवहरी को नुक्सान नहीं पहुचा सकते थे आखिर में परम के पिताजी ने अपना दूसरा वार किया परम के पिताजी ने अपने मंतर से एक जादूई नगरी बनाई जो हूब हूब असली दुनिया से मिलती थी लेकिन इस जादूई नगरी में सिर्फ दर्श और परम के पिताजी ही थे ये जादुई नगरी कोई साधरन नगरी नहीं थी बलकि ये बहुत ही खतरनाक थी इस नगरी में सिर्फ और सिर्फ परम के पिताजी का राज चलता था दर्श का एक भीवार इस नगरी में काम नहीं कर रहा था आखिर दर्श इस नगरी से कैसे लड़ेगा परम के पिताजी के साथ कैसे मुकाबला कर पाएगा लेकिन दर्ष बिलकुल भी डरा नहीं दर्ष वही हिम्मत जुटा कर खड़ा रहा और अगले वार का इंतजार करने लगा अब परम के पिताजी ने अपनी सबसे डरावी तकनिक का इस्तमाल किया खोस्ट तकनिक इस तकनिक कावार जिस किसी पर भी किया जाता है वो एक गहरे सपने में पहुंच जाता है और तब तक नहीं उटता जब तक वो खुद की ही शक्तियों से लड़कर हार नहीं जाता दर्ष इस वार से बिलकुल अंजान था परम के पिताजी ने दर्ष पर एक जादोई गोला बना कर फेका वो जादोई गोला दर्ष की और तेजी से आता है और ये जैसे ही उसे लगता है उसके सामने अचानक से अंधेरा चा जाता है लेकिन इसके दो मिनिट बाद दर्ष फिर से होश में आ जाता है क्योंकि दर्ष ने उस शक्ति को अपने में समा लिया था। ये करना आसान नहीं है इसलिए परम के पिताजी हैरान रह गए। वहीं दर्ष का गुस्सा बढ़ता जा रहा था और आखिरकार दर्ष ने बुद्धा पाम तक्नीक का इस्तुमाल किया। ये तक्नीक का इस्तुमाल करना हर किसी के बस की बात नहीं थी। इस तक्नीक के सामने अच्छे अच्छे घुड़ने टेक देते थे। दर्ष के इस वार ने परम के पिताजी द्वारा बनाए पूरी जादूई नगरी को एक ही जटके में तोड़ दिया। दर्ष और परम के पिताजी अब असली दुनिया में वापस आ गए थे। परम के पिताजी ने अब कहा, ये तुमने कैसे किया। आज तक कोई मेरी इस जादूई नगरी को नहीं तोड़ पाया है, ना ही मेरे घोस तक्नीक से बचपाया। तो तुम कैसे। परम के पिताजी का वार दर्ष के सामने कुछ नहीं था। दर्ष के पास हर उस वार का तोड़ था। परम के पिताजी को अपनी मौत सामने नजर आ रहाई थी। फिर भी परम के पिताजी ने हार नहीं मानी। दर्श ने दूसरी बार अपने बुद्धा पाम का वार किया। दर्श के इस वार ने तलवार घाटी स्कूल को हिला का रख दिया। दर्श के एक वार ने परम के पिताजी को घुटनों पर बठा दिया था। और दर्श बहुत शक्ति शाली बन गया था। परम के पिताजी को नहीं छोड़ने वाला था अब दर्ष परम के पिताजी को तड़पा रहा था दर्ष के शक्ती और स्पिरिट को देखकर शिवहरी खुश्टो था साथ ही शौक भी था आखिर दर्ष के पास इतनी शक्ती कहां से आई दूर खड़ा शिवहरी आरुशी का खयाल रख रहा था जबकि दर्ष ने देखते ही देखते बड़ी ही क्रूरता से पूरी तलवार घाटी स्कूल को जला कर रख दिया था तलवार घाटी में मौजूद सभी लोग मर गए थे क्या परम के पिताजी भी उस आग में जलकर मर गए जब दर्ष आरुशी और शिवहरी को उठा कर तलवार घाटी स्कूल से बाहर ले आया तब जाकर उसका गुस्ता शान्त हुआ दर्ष के आसपास नीले रंग का औरा भी अब गायब हो गया था और आरुशी भी होश में आ चुकी थी लेगन एकदम अचानक से दर्ष के हालत बहुती गंभीर हो जाती है और वो अचानक ही बेहुश हो गया ऐसे में दर्ष उठने के हालत में नहीं था और उसके शरीर पर काफी जखम भी थे वहीं आरुशी दर्ष को देखकर डर गई थी अखिर क्या हुआ था दर्ष के साथ वहीं शिवहरी और आरुशी दोनों दर्ष को लेकर हजार हड़ियों के मकबरे में पहुँच जाते हैं जाईशा और देवी दर्ष की हालत देखकर डर जाती है दर्श बेहुशी में अभी कुछ बड़बढ रहा था आखिर क्या हुआ था दर्श को क्या ये नई ताकत दर्श को अंदर से मार रही थी क्या दर्श बच पाएगा आगे क्या हूने वाला था दर्श के जिन्दगे में जानने के लिए सुनते रहे फोकेट असम